दोस्तों, उदयपुर की घटना को लेकर बहुत सारे सेकुलर हिंदू भाइयों ने यह सवाल किया है कि भाई मुस्लिम कम्युनिटी में आखिर क्यों पाँच परसेंट मुसलमान कट्टर होते जा रहे हैं, आतंकी बनते जा रहे हैं। दोस्तों, मुझे लगता है इन पाँच परसेंट मुस्लिम कट्टरवादी बनने की वजह यह है कि उन तक सिर्फ आधा न्यूज़ ही पहुंचता है। ये आधे न्यूज़ का ही असर है जिसकी वजह से कुछ पाँच परसेंट मुसलमान कट्टरपंथी की तरफ जा रहे हैं। अब देखिए आप, आधा न्यूज़ ये है कि हिंदुओं ने मिलकर तबरेज़ अंसारी को मार दिया, लेकिन पूरा न्यूज़ ये है कि दिल्ली के अंदर रिंकू शर्मा भी मर रहा है और अंकित सक्सेना भी मर रहा है। दोस्तों, आधा न्यूज़ ये है कि हिंदुओं ने मिलकर पहलू खान को मार दिया, हिंदुओं ने मिलकर अखलाक को मार दिया, पूरा हिंदू जो है वो मुसलमान पे अत्याचार कर रहा है, ये आधा न्यूज़ है। लेकिन पूरा न्यूज़ ये है कि तमिलनाडु के अंदर रामलिंगम भी मर रहा है, गुजरात के अंदर किशन भरवाड़ भी मर रहा है, कमलेश तिवारी को भी हमने मरते हुए देखा है, फरीदाबाद में निकेता तोमर भी मर रही है, कर्नाटका में हर्षा भी मर रहा है। तो इसको कहते हैं पूरा न्यूज़। लेकिन मुस्लिम नेताओं ने अपनी सारी ज़िंदगी सिर्फ आधा न्यूज़ बताने में ही काट दी। वो मुसलमानों को सिर्फ यही बोलकर भड़काते रहे कि इस देश का जो हिंदू है वो मुसलमानों पे जुल्म कर रहा है, मुसलमानों की लिंचिंग कर रहा है, मेजॉरिटी होने की वजह से माइनॉरिटी पे जुल्म कर रहा है, जबकि ये बात झूठ है। और सच बात तो ये है कि मुसलमानों से ज़्यादा हिंदू मर रहे हैं हिंदुस्तान में। हो सकता है अभी भी कुछ भाई कमेंट बॉक्स में ये बोलेंगे कि भाई हिंदू कहाँ मर रहा है, मर तो सिर्फ मुसलमान रहा है, बल्कि मुसलमानों पे ही जुल्म हो रहा है। यही कई सारे भाई कमेंट बॉक्स में अब भी लिखेंगे, क्योंकि मुस्लिम नेताओं ने हिंदू लिंचिंग के बारे में कभी मुसलमानों को बताया ही नहीं है। तो ये जो लोग उदयपुर में जो हत्यारे थे, इन तक भी सिर्फ आधे ही न्यूज़ पहुंचे होंगे, जिसकी वजह से ये भड़क गए होंगे। जब तक हमारे ढोंगी नेता, चाहे वो हिंदू नेता हो या मुस्लिम नेता हो, इस तरह से जनता को आधे न्यूज़ेस बताना बंद नहीं करेंगे, तब तक ऐसी घटनाएं देश में घटती ही रहेंगी। अब क्योंकि उनका राजनीतिक धंधा चलाना है, उनको ख़तरे में है कि राजनीति करनी है, इसलिए सिर्फ वो अपने ही धर्म के लिंचिंग को ही बताकर अपने धर्म वालों को भड़काते हैं। अब जनता के पास इतना टाइम नहीं है कि वो सारे सोशल मीडिया पर एक नज़र रख के देखे कि भाई लिंचिंग तो दोनों ही तरफ से हो रही है और अगर हिसाब लगाया जाए तो हिंदुओं की लिंचिंग ही ज़्यादा हो रही है। लेकिन ज़्यादातर हमारे चैनल पर लगभग 70 परसेंट मुसलमान भाई है, इसलिए ज़्यादातर लोग कमेंट बॉक्स में यही बोलेंगे कि भाई हिंदुओं की लिंचिंग हो कहाँ रही है आखिर, क्योंकि ज़्यादातर मुसलमान भाई असदुद्दीन ओवैसी जी के ही स्पीचेस सुनते हैं और ओवैसी जी ने एक भी हिंदू लिंचिंग का नाम नहीं लिया आज तक, सिवाय सरूर नगर के नागराज के, जो रिसेंटली उनके हैदराबाद में तेलंगाना में हुआ था। तो मुझे लगता है उदयपुर का जो ये केस है ये आधे न्यूज़ का असर है। Thank you so much guys.